सफलता का मतलब है आपकी मेहनत को हर मुश्किल से गुजरना और नकाम्यावियों के बावजूद पुनह प्रयास करना। सफलता वहां होती है जहां मेहनत और संघर्ष मिलता है इसमें कोई छोटा मौड़न नहीं होता। अगर आप अपने लक्षों की ओर सारी उंचाईयों की ओर बढ़ना चाहते हैं तो कभी भी हार नहीं मानना। सफलता वही लोगों को मिलती है जो समय का सही तरीके से प्रबंधन कर सकते हैं और कभी भी हिम्मत नहीं हारते। अगर आप मेहनत में विश्वास रखते हैं, तो सफलता आपके पास होना तयह है। सफलता वही लोगों को मिलती है, जो अपनी कठिनाईयों को एक नए द्रिष्टिकोंड से देख सकते हैं और उन्हें पार कर सकते हैं। मेहनत और समर्पण के बिना कोई भी सफल नहीं हो सकता, क्योंकि यही दो चीजें सफलता की कुंजी हैं। सफलता का सफर अकेले चलने वालों के लिए नहीं होता, बलकि साथ ही हमेशा तयार रहते हैं। अगर आप अपने लक्ष की ओर सबसे तेजी से बढ़ना चाहते हैं, तो अपने काम में पूरा मन, शक्ती और समर्पण लगाएं। सफलता का राज है आत्म समर्पण और अवसाद में हार ना मानना। महत्वपूर्ण है कि हम किसी भी परिस्थिती में हार नहीं मानें, बलकि उससे सीखें और आगे बढ़ें। सफलता का एक और महत्वपूर्ण सिध्धान्त है समय का सही तरीके से उप्योग करना और प्रात्मिकताओं को समझना। सफलता का मतलब है आपके सपनों को पूरा करने की उम्मीद और इसके लिए कभी भी हार नहीं मानना। आपकी मेहनत और समर्पन की दी गई कीमत हमेशा सफलता होती है, चाहे रास्ता जितना भी कठिन क्यों ना हो। सफलता वहां होती है जहां लोग अपनी चुनोतियों को एक नई राह से देखते हैं और उन्हें पार करने के लिए सही कदम उठाते हैं। आपके लक्ष को पूरा करने के लिए आपको अपने आत्म विश्वास को कभी नहीं खोना चाहिए। सफलता उन्हें मिलती है जो समय का सही तरीके से प्रबंधन कर सकते हैं और हर कारे को सफलता का राज है आत्म समर्पन और अवसाद में हार ना मानना। महत्वपूर्ण है कि हम किसी भी परिस्थिती में हार नहीं मानें बलकि उससे सीखें और आगे बढ़ें। सफलता का एक और महत्वपूर्ण सिध्धान्त है समय का सही तरीके से उप्योग करना और प्रात्मिक दाओं को समझना। सफलता का मतलब है आपके सपनों को पूरा करने की उम्मीद और इसके लिए कभी भी हार नहीं मानना। आपकी मेहनत और समर्पन की दी गई कीमत हमेशा सफलता होती है चाहे रास्ता जितना भी कठिन क्यों ना होती है जहां लोग अपनी जुनोतियों को एक नई रह से देखते हैं और उन्हें पार करने के लिए सही कदम उठाते हैं। आपके लक्ष को पूरा करने के लिए आपको अपने आत्म विश्वास को कभी नहीं खोना चाहिए। सफलता उन्हें मिलती है जो समय का सही तरीके से प्रबंधन कर सकते हैं और हर कारे को